हाल ही में Akshay kumar की Toilet Ek Prem Katha को रिलीज हुए चार दिन हो चुके हैं। इस फिल्म ने चार दिन में करीब चौंसठ करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। पहले दिन तेरह करोड़, दूसरे दिन सत्रह करोड़, तीसरे दिन इक्कीस करोड़, चौथे दिन बारह करोड़ के साथ ही इसकी कमाई चौंसठ करोड़ के करीब पहुंच चुकी है। खबरों की माने तो ये फिल्म पूरे देश में हाउसफुल चल रही है और लोगों को टिकट मिलना मुश्किल हो रहा है। एक एनालिस्ट का कहना है कि इंडिपेंडेंस डे की वजह से ये फिल्म मॉर्निंग से ही हाउसफुल चल रही है, यहाँ तक कि शाम के शोज भी पूरी तरह से हाउसफुल हो चुके हैं। फिल्म विशेषज्ञों की माने तो ये फिल्म पाँचवें दिन 20 से 25 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर सकती है। फिल्म के अच्छे होने की वजह से इसके फैंस को तो मज़ा आ ही रहा है, लेकिन इसके डिस्ट्रीब्यूटर्स की भी चांदी हो रही है। यह कहना गलत नहीं होगा कि ये फिल्म अपने पहले वीकेंड में ही 100 करोड़ का जादुई आंकड़ा पार कर सकती है। पीएम मोदी के स्वच्छ भारत अभियान पर आधारित ये फिल्म फिलहाल तो तहलका मचा रही है और देखना यह है कि आने वाले दिनों में ये और क्या कमाल दिखाती है। इस फिल्म के हीरो Akshay kumar मांगलिक युवक बने हैं, जिनकी कहीं शादी नहीं हो पा रही है, इसलिए उनकी शादी एक भैंस से करवा दी जाती है ताकि उनका भाग्य बदल सके। लेकिन बाद में जब एक लड़की उन्हें पसंद कर लेती है और शादी के लिए तैयार हो जाती है तो दोनों की शादी भी हो जाती है। लेकिन शादी के अगले ही दिन Toilet पर आकर बात अटक जाती है और विवाद खड़ा हो जाता है और Akshay kumar Toilet बनाने की जिद कर बैठते हैं और उसे पूरा भी करते हैं। pns news की रिपोर्ट।